Hi everyone, welcome back to this video. So इस वीडियो के अंदर हम एक और क्वेश्चन करने वाले हैं एरे के ऊपर ही है। एंड ये क्वेश्चन यार काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होगा, अप्रोच जो होगी स्पेशली वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होगी then the previous one जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर सॉल्व किया था। तो क्वेश्चन को समझते हैं सबसे पहले। क्वेश्चन क्या है? Remove all the duplicate element in the array. मतलब मेरे को एक एरे गिवन होगा, बहुत बढ़िया, और एरे के अंदर क्या होगा, बहुत सारे एलिमेंट्स जो होंगे सेम होंगे, डुप्लीकेट्स होंगे, है ना। अब मुझे उनको रिमूव करना है, मुझे यूनिक एलिमेंट्स को रिटर्न करना है। लाइक मेरे पास एक एरे है जिसके अंदर है one two three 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 four four and let suppose five five ऐसा कुछ है। ये मेरे पास एरे है। अब मुझे पता है कि यार वन एक बार आया, टू एक बार आया, तीन मल्टीपल टाइम्स आया, तो इसकी जगह मुझे सिंगल एक तीन थ्री लिखना है। फोर मल्टीपल टाइम आया, उसकी जगह मुझे एक सिंगल फोर रखना है। एंड फाइव मल्टीपल टाइम आया, उसकी जगह मुझे सिंगल फाइव रखना है। That's it. मतलब मेरा जो फाइनल एरे होगा उसके अंदर कुछ ऐसा होने चाहिए, ठीक है। क्या बात समझ में आ रही है? हाँ भैया। तो इस तरीके से मेरा फाइनल एरे कुछ डिज़ाइन होना चाहिए अकॉर्डिंग टू the question. क्या बात समझ में आ रही है? यस भैया। और मुझे क्या करना है, इन प्लेस करना है। इन प्लेस करना है मतलब मुझे एक्स्ट्रा स्पेस की रिक्वायरमेंट नहीं है, मुझे एक्स्ट्रा स्पेस की रिक्वायरमेंट नहीं है। क्या बात समझ में आ रही है? हाँ भैया। शुरू में ये होने चाहिए, आखिरी में कुछ भी हो मुझे चलेगा यार, मुझे आखिरी का कोई पार्ट नहीं, क्योंकि सेम एरे है तो साइज़ एरे का जो एन है वही नीचे भी एन ही होना चाहिए। क्या बात क्लियर है? हाँ भैया बात क्लियर है। तो कोड समझ गए किस तरीके से करने वाले हैं अपन? हाँ भैया समझ गए। तो सबसे पहले मैं ऊपर जो एरे बनाया है उसको थोड़ा ढंग से बना लेता हूँ, या कुछ एक एग्जांपल ले लेता हूँ छोटा सा, लाइक one two three three four और फोर, ठीक है, इस तरीके से। अब मैं क्या करूँगा, मेरे को कुछ नहीं, सबसे पहले मैं एक वेरिएबल बना लूँगा आई, और आई मैं लूप्स की हेल्प से चला लूँगा, लाइक फॉर लूप वगैरह यूज़ कर लूँगा। और मुझे कंपेयर करना है अगला एलिमेंट, तो अगला एलिमेंट आई प्लस वन होगा। अगर ये आई है तो अगला आई प्लस वन होगा। यस भैया। अगर मैं इसकी इंडेक्सिंग लिख लूँ, लाइक इंडेक्सिंग लिख देता हूँ, जीरो इंडेक्स है, फर्स्ट इंडेक्स है, सेकंड इंडेक्स है, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ, क्योंकि एरे जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग पे बना रहता है, ठीक है। तो इंडेक्स जस्ट समझने के लिए हमने लिख लिया। तो अगर मैं इसको आई बोलता हूँ तो अगला आई प्लस वन होगा। हाँ भैया। अब एक और वेरिएबल बनाता हूँ मैं थोड़ी देर के लिए, उसका जे नाम दे देता हूँ। आप जे नाम देना चाहो, आप यूनिक नाम का वेरिएबल बनाना चाहो वो बना सकते हो। इनिशियली ये ज़ीरो होगा। क्या बात समझ में आई? हाँ। अब यूनिक का काम क्या है, यूनिक के अंदर या जे के अंदर हम वो एलिमेंट रखेंगे जो एक बार आया है, ठीक है। क्या बात समझ में आ रही है? हाँ भैया समझ में आ रही है। तो लाइक पिछले वीडियो के अंदर जैसे जैसे हमने काउंट का काम किया था, वैसे यहाँ पे यूनिक का काम है, ठीक है। तो ये काम है इस जे का, ठीक है। आप कुछ भी नाम रख सकते हो, मैं अभी फ़िलहाल के लिए जे रख देता हूँ, ठीक है। तो ये थोड़ा एक्स्ट्रा पार्ट हटा देते हैं जो काम का नहीं है। तो मैंने सबसे पहले आई यहाँ पे रखा, जे वहाँ रखा, ठीक है।
अब क्या हुआ, मैं आई और आई प्लस वन को मैंने चेक किया। मैंने क्या किया, जो भी मेरा एरे है उसका आईथ एलिमेंट और जो भी मेरा एरे है उसका आई प्लस वन एथ एलिमेंट, मतलब ये और ये अगर दोनों अलग अलग हैं, is not equal है, दोनों अलग अलग है इसका मतलब है ना, नॉट इक्वल है मतलब one is not equal to two है। हाँ भैया ये तो सही है। तो अगर ऐसा कुछ कंडीशन आता है उस केस में क्या करूँगा मैं, जो भी मेरा ये जे है उसके अंदर जो भी ये वैल्यू है आई की वैल्यू, तो उस केस में अगर ये सिनेरियो बनता है, सिनेरियो क्या है कि array of I is not equal to array of J जब भी होता है, not J I plus one, ठीक है, आई प्लस वन होता है मतलब अगला एलिमेंट इसके इक्वल आता है, नहीं आता है, आई प्लस वन जो है आई के इक्वल नहीं आता है, तो उस सिनेरियो पे मैं क्या करूँगा, जो मेरा एरे ऑफ जे पे है उसकी वैल्यू डाल दूंगा, एरे ऑफ आई की जो भी वैल्यू है वो किस में चले जाए, एरे ऑफ जे में चली जाए, और साथ में जे को प्लस प्लस कर दूंगा। जैसे मैं काउंट कर रहा था, काउंट वेरिएबल बना के पिछले लेक्चर के अंदर जो क्वेश्चन सॉल्व किया, लाइक इसमें भी सेम करेंगे, ठीक है, बस हो गया काम खत्म। अब भैया इसको ट्रैवर्स करके बता दो, आ जाओ भाई बता देते हैं। तो सिंपली ये मेरा आई है, है ना, ये दोनों वैल्यू इक्वल नहीं है, ठीक है, ये दोनों वैल्यू इक्वल नहीं है, array of I and array of I plus one दोनों इक्वल नहीं है। हाँ भैया ठीक है, जब इक्वल नहीं हो तो हम ये काम करेंगे, एरे ऑफ जे मतलब जे अभी यहीं पे पॉइंट कर रहा है, उसकी जगह पे एरे ऑफ आई की वैल्यू, एरे ऑफ आई की वैल्यू क्या है, वन है, ठीक है, ऑलरेडी वन है, चलो वन लिख दिया दोबारा से। आप चाहो ऑलरेडी वन है तो उसके अंदर क्या आएगा, इधर आ जाएगा वन, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द ये सिनेरियो वन आ गया, और जे को मैंने इंक्रीज़ कर दिया, अब जे आ गया यहाँ पे, तो अब जे को भी इंक्रीज़ कर देते हैं, थोड़ा पार्ट इरेज करते हैं जिससे कि थोड़ा अच्छे से दिख जाए। तो भैया जे इंक्रीज़ हो गया, और अब फॉर लूप लगा पड़ा है तो फॉर लूप लगने के कारण आई भी मेरा इंक्रीज़ हो जाएगा। तो अब इस बारी आई मेरा यहाँ पे पॉइंट करेगा और आई प्लस वन यहाँ पे पॉइंट करेगा। जब दोनों वैल्यू इक्वल आ जाएगी ना तो इग्नोर कर देंगे, इक्वल नहीं आएगी, जैसे ये इक्वल ये इक्वल नहीं है, उस केस में मैं फिर से क्या करूँगा, जो भी मेरा एरे ऑफ आई की वैल्यू है उसको डाल दूंगा एरे ऑफ जे के अंदर। ऑलरेडी टू है तो टू यहीं पे आएगा, तो मतलब कहने की बात क्या है कि यार टू सही जगह पे प्लेस है, तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा कि टू भी क्या है, यूनिक है, ठीक है। अब क्या होगा, फिर जे जे प्लस प्लस होगा, है ना, तो जे एक से फिर आगे बढ़ जाएगा, जे आ जाएगा यहाँ पे, और आई भी क्या हो जाएगा, आई प्लस प्लस हो जाएगा फॉर लूप की हेल्प से, ठीक है। तो अब आई जो है वो फर्दर पॉइंट करेगा, आई पॉइंट कहाँ करेगा, यहाँ पे, और आई प्लस वन पॉइंट करेगा यहाँ पे। अब क्या हुआ, आई एरे ऑफ आई और एरे ऑफ आई इक्वल हो गए, इक्वल हो गया मतलब ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट अब नहीं होगा, इक्वल हो गया ना थ्री और three, I array of I और array of I plus one जैसे इक्वल हो जाए मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं जे को इंक्रीज़ नहीं करूँगा ना मैं असाइन करूँगा, मैं बस आई को इंक्रीज़ करूँगा। तो मैं क्या करूँगा, आई को इंक्रीज़ कर दूंगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया, आई को इंक्रीज़ कर दिया।
तो भैया आई अब मेरा यहाँ आ चुका, आई प्लस वन यहाँ आ चुका है। अब मैं इन दोनों को कंपेयर करूँगा, एरे ऑफ आई और array of I plus one क्या इक्वल है? नहीं है, मतलब यूनिक आ चुके हैं। क्या थ्री और फोर अलग अलग है? हाँ भैया यूनिक आ चुके हैं। यूनिक आ चुके हैं, इसका मतलब क्या है, जो भी मेरा एरे ऑफ आई की वैल्यू है वो एरे ऑफ जे के अंदर डाल दो। ये लिखा है एरे ऑफ आई की वैल्यू जो भी है उसको असाइन कर दो एरे ऑफ जे के अंदर। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे थ्री असाइंड है, तो इसका मतलब है कि यार यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, थ्री लिख दूंगा। क्या बात समझ में आ रही है? हाँ भैया। और जे को अब इंक्रीज़ कर दूंगा, जे प्लस प्लस, तो भैया ये मैंने कर दिया जे प्लस प्लस। और फॉर लूप है तो क्या हो जाएगा, आई भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, तो आई भी क्या हो जाएगा, आई प्लस प्लस हो जाएगा। तो भैया अब आई जब आई प्लस प्लस हुआ तो आई क्या होगा, आगे शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पे, और आई प्लस वन यहाँ पे। क्या बात क्लियर है? यस भैया, ये दोनों तो यूनिक नहीं है, ये दोनों इक्वल है। कुछ नहीं, आई को फिर प्लस प्लस कर दो, बट भैया आई प्लस वन तो लेस देन एन होना चाहिए, ठीक है, तो ये आउट ऑफ बाउंड हो जाएगा। तो मेरे को अभी तक मैंने क्या बता दिया, वन टू थ्री ये मेरे यूनिक हैं, ठीक है, ये सारे मेरे यूनिक हैं। ओके, अब क्या यूनिक फोर भी था ना भैया, फोर भी तो एक यूनिक एलिमेंट बन रहा था, बट अभी तक हमने इसको मैनेज नहीं किया। तो हम क्या करेंगे लास्ट में, मेरा जो भी एरे ऑफ जे है, है ना, उसके अंदर मेरे को क्या डालना पड़ेगा, n minus one. N minus one क्या हो सकता है, मल्टीपल आने के कारण ये फोर रह सकता है। तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, यहाँ पे मेरा जे आ चुका था तो जे में अब फोर को डाल दूंगा, तो अब फोर यूनिक हो गया। एंड फिर मैं जे को क्या कर दूंगा, प्लस प्लस कर दूंगा, तो जे अब यहाँ पर जाएगा। तो इस तरीके से मेरा कोड वर्क करेगा। क्या बात क्लियर है? हाँ भैया बात क्लियर है। तो फाइनली जे को रिटर्न करने का मतलब है कि मैंने यूनिक एलिमेंट काउंट कर लिए, कितने यूनिक एलिमेंट्स हैं उनको मैंने रिटर्न कर दिया। सिंपल हो गया? हाँ भैया सिंपल हो गया। सो, इतना ही आसान है यार, यहाँ पे कुछ नहीं किया। अगर मेरा अकेला एलिमेंट है, ठीक है, लाइक वन, तो वन साइज जब वन आ जाए, है ना, तो उसका मतलब है वो सिंगल एलिमेंट यूनिक है। जब एम्प्टी एरे है तो वो एलिमेंट भी यूनिक है। तो इन दो केस में मैं क्या रिटर्न कर दूंगा, वही जो उसका साइज़ है वही उतने नंबर ऑफ एलिमेंट्स यूनिक है। बाकी के केस में क्या करूँगा, मैंने वही बता दिया, एक यूनिक जे नामक वेरिएबल बना लूँगा जो इनिशियली स्टार्ट होगा जीरो से, और आई और आई प्लस वन इस तरीके से मूव करते चले आएंगे। तो जे क्या देखेगा कि कितने एलिमेंट यूनिक हैं, और जितने एलिमेंट यूनिक हैं मुझे वही रिटर्न करना है, मुझे जे को ही रिटर्न करना है। लाइक चार यूनिक एलिमेंट्स थे तो मैं आंसर क्या डाल दूंगा, चार डाल दूंगा, ठीक है, जैसे one two three three four and four. तो इस केस में ही हो जाएगा। हमने देख लिया जब भी दोनों एलिमेंट्स आजू बाजू वाले इक्वल नहीं होंगे, आजू बाजू वाले इक्वल नहीं होंगे मतलब वो यूनिक है। यूनिक है तो उसको एरे ऑफ जे के अंदर डाल देंगे और जे को फिर आगे बढ़ा देंगे। तो वही है, एरे ऑफ जे के अंदर एरे ऑफ आई की वैल्यू डालेंगे। ध्यान देना आई की वैल्यू डाल रहे हैं, आई प्लस वन की नहीं डाल रहा है, क्योंकि आई ही देख रहा है, ठीक है, हम आई को अज्यूम कर रहे हैं अभी। और लास्ट में जब चले जाएंगे इधर और इधर आई आ जाएगा, तो जब ये दोनों आ गए और पता है कि ये दोनों यूनिक नहीं है, ये दोनों सेम वैल्यू है, तो उस केस में मेरे को फोर को भी तो आंसर रखना है, बट मैं अभी फोर को आंसर नहीं रखा हूँ, तो मेरे को लास्ट में ये वाली कंडीशन लगानी पड़ेगी कि एरे ऑफ जे के अंदर एरे ऑफ जे के अंदर लास्ट वाली जो भी मेरी वैल्यू एन माइनस वन की, मुझे वो भी स्टोर करके रखनी है। उस केस में अगर यहाँ पे वो केस मैनेज नहीं हुआ तो वो हमें लास्ट में उसको मैनेज करना पड़ेगा और जे को प्लस प्लस करना पड़ेगा कि भाई वो भी यूनिक आ चुका है। क्या बात क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। तो इस तरीके से ये कोड रन कर जाएगा। एंड ये सेम क्वेश्चन आप मल्टीपल प्लेटफॉर्म में देखेंगे, रिमूव डुप्लीकेट्स का, या तो फिर बता दो कि यूनिक नंबर ऑफ काउंट्स बता दो एलिमेंट के अंदर। तो हमने वही काउंट बताया कि कितने एलिमेंट्स एरे के अंदर यूनिक हैं, like one two three three four and four. तो इसमें कितने यूनिक हैं, एक यूनिक ये रहा तो हमने इसको जे से डाल दिया, अगला जे को फिर इंक्रीज कर दिया, अगला फिर जे को इंक्रीज कर दिया। अबे ये तो यूनिक नहीं है, तो मैंने फिर जे यहाँ पे डाला, बट इस केस के हिसाब से मेरा जो लास्ट वाला है तो फोर यहाँ पे डालने से मेरे को जे की वैल्यू फोर मिल जाएगी। एक बार जीरो यहाँ पे वन हुआ, प्लस प्लस टू हुआ, थ्री हुआ, फोर हुआ, तो इस तरीके से जे रिटर्न हो जाएगी। चार यूनिक वैल्यू मेरे को मिल गई है। क्या बात समझ में आई? हाँ मैम। तो हमने अभी पिछले लेक्चर के अंदर एक और क्वेश्चन किया था कि मुझे मूव्स करने हैं ज़ीरो को एंड पे, ठीक है, एंड ऑफ द एरे पे। तो वहाँ पे भी हम क्या कर रहे थे, काउंट नामक वेरिएबल बना रहे थे। और जब मैंने अभी ये वाला क्वेश्चन देखा कि यार मेरे को रिमूव करने डुप्लीकेट एलिमेंट, तो मैंने भी एक एक्स्ट्रा वेरिएबल यूज़ किया, यूनिक कर लो, जे नाम डाल दो, कुछ भी डाल दो। तो इसका मतलब क्या है, जब भी मेरे को कंडीशन कुछ ऐसे गिवन हो क्वेश्चन के अंदर, जब भी मुझे कंडीशन कुछ ऐसे गिवन हो कि यार इन प्लेस करना है, इन प्लेस करना है मतलब कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस मेरे को यूज़ नहीं करना, एक्स्ट्रा स्पेस यूज़ नहीं करना, सेम एरे के अंदर चेंज करना, तो थोड़ा ध्यान देना कि वहाँ पे हमें एक एक्स्ट्रा वेरिएबल बनाने की रिक्वायरमेंट हो सकती है। मुझे एक एक्स्ट्रा यहाँ पे भी वेरिएबल बनाने की रिक्वायरमेंट थी। तो लाइक समथिंग लाइक दैट कि जब भी जहाँ पे स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, जहाँ पे मेरी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लीनियर आ जाए, तो यार वहाँ पे मैं थोड़ा इस टाइप के फैशन को सोचने का ट्राई करूँगा, ठीक है। सिंपल है यार, आप क्वेश्चंस करोगे ना तो ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। और ये भी कितने time complexity O of N में हुआ है एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लीनियर में हुआ है। और पिछला जो हमने मूव्स ऑल जीरो जो हमें एंड में मूव करने थे, उसमें भी वही टाइम, ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी थी जो कि लीनियर थी ओ ऑफ एन पे, एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कांस्टेंट पे थी। तो दोनों क्वेश्चंस में सिमिलैरिटी यही थी, इसीलिए मैंने दोनों क्वेश्चन को सीक्वेंस में बताया एंड मैं होप करूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। So yeah that's it for this video.